हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन पर जब भी incoming call आता है ना तो रिंगटोन की साउंड की आवाज़ आती है, लेकिन incoming call screen के ऊपर शो नहीं होता है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को ना रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए आपको फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। आ, मैं आपको दिखाता हूँ ये वाला। इस पेज में आपको है ना ये रिबूट का ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है ना तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी इस, यानी कि इसका डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखिए तो आपका ये छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, ये आपको टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड में क्लियर डेटा का ऑप्शन आपको टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको क्लियर कैच का पहले तो ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। तो क्लियर कैच के इस पेज में ओके करना है, आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है, आपका ये पेज आएगा डिलीट ऑल डेटा का, इसे ओके करना है। आपका इस बार यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको ये कॉलिंग का ऐप जो है ना रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड थोड़ी देर में एक ऑप्शन शो हो जाएगा, ये वाला फैक्ट्री रीसेट का, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे ना, इससे आपके फोन की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर में चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके फ़ोन की incoming call screen के ऊपर शो नहीं हो रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।